हेलो फ्रेंद्स, वेलकम बैक टियर चैनल यूसफुल टिप्स आज की वीडियो है एक डियाइवाई वीडियो जो है आपके स्वेंग केट के लिए कि किस तरह से आप एक नॉर्मल बॉक्स में अपना स्वेंग केट तयार कर सकते हैं जिसमें आपके स्टिचिंग से रिलेटेट सारी असेसरी बहुत अच्छे से और्गनाइज भी हो लेकिन स्वेंग केट तयार करने से पहले एक चोटी से टिप आप सभी के लिए अगर आपकी सीजर इस तरह की हो चुकी है जिसे कटिंग नहीं हो पा रही है यानि ब्लंड हो चुकी है तो इसको आप घर पर भी इसली शार्पिन कर सकते हैं इसके लिए आप एक नीडल ले ले और इसको इस तरह से अंदर की तरफ 5-6 टाइम लेते वे आए और बस अब आपकी सीजर शार्प हो चुकी है इससे अब आप किसी भी कपड़े की अच्छे से कटिंग कर सकते हैं तो आप शुरू करते हैं हम अपना स्वैंकेट जो की प्रॉपर अच्छे से और्गनाइस भी हो तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है इस तरह का प्लास्टी बॉक्स यह आपको किसी भी कॉस्मेटिक की शॉप में free of cost मिल जाता है अगर आपको यह वहाँ पर नहीं मिलता है तो जहां से हम बरतन लेते हैं वहाँ से भी आप इसे ले सकते हैं 50-80 रुपीस के राउंड आपको यह वहाँ पर मिल जाएगा बस उसकी थोड़ा quality और अच्छी इससे होगी इस box में रखने के लिए जो हमारे thread spools हैं जिनके की threads आपस में उल्चे हुए हैं पहले हम उने ठीक कर लेते हैं इसके लिए हम एक needle की help से इसके जो अंदर का hard वाला portion होता है उस पर हम दो hole कर लेंगे और फिर एक needle पर हम इसके धागे को डालका इन दोनों hole से इसको बहाँ निकालेंगे इससे आपका जो thread होगा वो इसके spool से कभी भी अपने आप बहाँ नहीं निकलेगा और जब भी आपको किसी भी thread की ज़रुवत है इसी तरह से आप needle की help से इसको यहाँ से बहाँ निकाल कर फिर cut कर लें ताकि आगे आपका जो thread है वो कभी भी फिर दूसरे thread के साथ ना उल्चे अब इन thread spool को box में हम vertically रखेंगे लेकिन इसके लिए हम एक proper space बनाएंगे यूज कर सकते हैं या अगर आपके पास घर पर पुराने screw पड़े हुए हैं तो हम उसका भी यूज कर सकते हैं कुल मिला के हमारे पास जो waste चीज़े होती हैं हम उसका best use इस तरह से भी कर सकते हैं अब इनको 1-1.5 इंज तक की size में हम cut कर लेंगे और फिर hot glue gun की help से हम box के जो side का portion है उस पर हम इसे fix कर लेंगे अगर आपके पास hot glue gun नहीं है तो आप favic quick का भी use कर सकते हैं अब मैं इसमें अपने finally thread spool को shift कर लेती हूँ तब आप इसमें देख सकते हैं कि हम कोई भी thread आसानी से select करके बहार निकाल सकते हैं और इसमें अभी भी काफी vertical space बागी है जिसमें हम और भी जादा thread spool को adjust कर सकते हैं लेकिन अगर आपके पाप बहुत जादा thread spool है तो इसके लिए आप एक separate thread box भी बना सकते हैं thread के बाद second important चीज होती है needle जो कि different stitching के cording हमें चाहिए होती है तो needle organizer बनाने के लिए मैंने यहाँ पे use किया है एक पुराना salt dispenser और एक form sheet यह form sheet अलग से नहीं लिया हुआ है जो हम नई कपड़े लेते हैं या bag लेते हैं उनके साथ अकसर यह मिल जाती है अब हम इसकी cap के size के 2 circle shape के हम piece cut कर लेंगे और फिर इससे glue gun से हम एक को इसकी cap पे fix करेंगे और दूसरे को first वाले के उपर और बस अब हमारा needle organizer बनकर तयार है हम इसमें किसी भी size की needle को बिना mix up करेंवे easily store कर सकते हैं और stitching के according हम किसी भी size की needle को असानी से select भी कर सकते हैं साथी हम इस organizer का use किसी और चीज रखने के लिए भी कर सकते हैं जैसे की हमारा zipper stopper है या फिर slider है हम इसको भी इसमें store कर सकते हैं जो आसानी से visible है इस box के middle portion में आप scissor रख सकते हैं और अपने stitching से related और accessories जैसे button है, chalk है या plastic है इनको store करने के लिए जो cream के खाली पड़ेवे dipे होते हैं उनका use करें और उनकी cap permanent marker से लिख कर या फिर sticker लगा कर उन्हें अच्छे से label कर लें इस vertical space का use चाहिए तो आप bobbin store करने के लिए भी कर सकते हैं तो इस तरह से अब हमारे sewing kit में हमारे stitching से related सारी accessories हैं जो easily visible भी हैं और organized भी हैं तो इस तरह से हम अपने घर पर ही मिलने वाले कुछ चीजों से अपनी चीजों को अच्छे से organize करकर रख सकते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही आपको यह कैसी लगी मुझे comment करके जरूर बताना पसंद आने पर like और share जरूर करें तो मिलते हैं next week किसी नए useful वीडियो के साथ till then bye bye and thank you for watching